हिलो दोस्तों, आज हम करेंगे जनरल सामान्य विज्ञान के 20 सवाल जो की, बिहार पुलिस, बिहार दरोगा, रेलवे ग्रुप D, BPSC, UPSC के लिए बहुत ही इंपोटेंट सवाल है, तो चलिए शुरू करते हैं, आपका सवाल नमबर एक है, निमनल इखित में कौन वायू प आपका सही जवाब हो जाएगा, ओप्शन D, DDT, आपका सवाल नमबर दो है, प्रथम जीव की उत्पत्ती हुई, आपका ओप्शन है, ओप्शन A, पृत्वी पर, ओप्शन B, हवा में, ओप्शन C, जल में, ओप्शन D, किसी अन्यग्रह पर आपका सही जवाब हो जाएगा, ओप्शन C, जल में, आपका सवाल नमबर तीन है, जीव की उत्पत्ती जीव से होती है, इस कथन का सत्यापन क्या, आपका ओप्शन है, ओप्शन A, यूई पाष्चन ने, ओप्शन B, वान हिलमांत ने, ओप्शन C, रोबर्ट हुप ने, ओप्शन D, ओपिरिन ने, आपका सही जवाब हो जाएगा, ओप्शन D, ओपिरिन ने, आपका सवाल नमबर चार है, पौधी की किस भाग से कौफी प्राप्त होती है, आपका ओप्शन है, ओप्शन A, फूलो से, ओप्शन B, बीजो से, ओप्शन C, पतियो से, ओप्शन D, फलो से, आपका सही जबाब हो जाएगा. option B. बीजो से, आपका सवाल नमबर 5 है. निकोटीन पाया जाता है. आपका option है, option A. चाय की पती में, option B. तंबाकू की पती में, option C. कॉफी के बीजो में, option B. नीम की पानी में. आपका सही जवाब हो जाएगा ओप्शन B, तंबाकू की पत्ती में आपका सवाल नमब 6 है टीप भक्षी पौधा है, आपका ओप्शन है ओप्शन A, अमर बेल ओप्शन B, ड्रोस्रा ओप्शन C, गुलाप ओप्शन D, नागफनी आपका सही जवाब हो जाएगा ओप्शन B, ड्रोस्रा आपका सवाल नमब 7 है डीएने का मॉडल प्रस्तुत करने के लिए 1962 में नूबल पुरस्कार मिला आपका ओप्शन है ओप्शन A, वाट्सन एवं क्रिक को ओप्शन B, डॉक्टर A. जी खुराना को आपका सही जवाब हो जाएगा ओप्शन A, वाट्सन एवं क्रिक को आपका सवाल नमब 8 है अनुवान शिक्ता के जन्दाता है आपका ओप्शन है ओप्शन A, ल्यामाक ओप्शन B, डाविन ओप्शन C, कुराना ओप्शन D, मेंडल आपका सही जवाब हो जाएगा ओप्शन D, मेंडल आपका सवाल नमब 9 है चेचक की वैसिन को सर्व प्रथम तयार किया आपका ओप्शन है ओप्शन A, यूई पाष्चन ने ओप्शन B, डाप्टर जैनन ने ओप्शन C, लिस्टन ने ओप्शन D, साल्क ने आपका सही जवाब हो जाएगा ओप्शन B, डाप्टर जैनन ने आपका सवाल नमब 10 है हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा आपका ओप्शन है ओप्शन A, ओक्सीजन ओप्शन B, राक ओप्शन C, मिट्टी ओप्शन D, पानी आपका सही जवाब हो जाएगा ओप्शन D, पानी आपका सवाल नमब 11 है निमनलिखित में से कौन सी बीमारी पर काबू पालिया गया है आपका ओप्शन है ओप्शन A, टीवी पर ओप्शन B, कैंसर पर ओप्शन C, जोडों के डिसॉर्डर पर ओप्शन D, मस्तिष्ट के डिसॉर्डर पर आपका सही जवाब हो जाएगा ओप्शन A, टीवी पर आपका सवाल नमब 12 है प्राकृतिक की नाशक एजादिर केटिन प्राप्थ होता है आपका ओप्शन है ओप्शन A, तंबाकू से ओप्शन B, नीम से ओप्शन C, आम से ओप्शन D, पपीते से आपका सही जवाब हो जाएगा ओप्शन B, नीम से आपका सवाल नमब 14 है एंटिबाउटिक होता है आपका ओप्शन है ओप्शन A, पौधे आपका सही जवाब हो जाएगा आपका सवाल नंबर 15 है निमनलिखित में कौन दूद को दही बनाता है? आपका आप्शन है आप्शन A. खमीर आप्शन B. लेक्टो बेसिलिस आप्शन C. राइजोपस आप्शन D. राइबोजियम आपका सही जवाब हो जाएगा आप्शन B. लेक्टो बेसिलिस आपका सवाल नंबर 16 है इंफ्लूइंजा को अधिक प्रचलित रूप में जाना जाता है आपका आप्शन है आप्शन A. मेड काव डेजीज आपका सही जवाब हो जाएगा आपका सवाल नंबर 17 है राडार का आविशकारक कौन था आपका आप्शन है आप्शन A. रॉबर्ट वाट्सन आप्शन B. फ्लेमिंग आप्शन C. बुस्वाल आप्शन D. आस्टिन आपका सही जवाब हो जाएगा आप्शन A. रॉबर्ट वाट्सन आपका सवाल नंबर 18 है मनुष्य में एफ्ला टोक्सिन खाद्य विशाक्तन द्वारा सामान्य तह कौन सा अंग प्रभावित होता है आपका आप्शन है आप्शन A. कृड़्य आप्शन B. फेफड़ा आप्शन C. रॉइक आप्शन D. ये कृट्ट आपका सही जवाब हो जाएगा आप्शन D. ये कृट्ट आपका सवाल नंबर 19 है निमनलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है आपका आप्शन है आप्शन A. विटामिन B6 आप्शन B. विटामिन B2 आप्शन C. विटामिन B1 आपका सही जबाब हो जाएगा आपका सवाल नंबर 20 है इनमें से रक्टदाव का मापक यंत्र कौन सा है आपका आप्शन है आप्शन A. स्फेरोमीटर आप्शन B. अनीमोमीटर आप्शन C. स्फिगमोमेनोमीटर आप्शन D. आमीटर आपका सही जबाब हो जाएगा आप्शन C. स्फिगमोमेनोमीटर अगर वीडियो अच्छी लगी हो और कुछ सीखे हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद झाल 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 हुआ झाल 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 झाल